प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत सभी बेनिफिशरीज का ayushman card बनना है और ayushman card की मदद से ही उन्हें पाँच लाख तक का मुफ्त इलाज कराया जाएगा। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करूंगा कि कौन-कौन से hospitals में आप ayushman card से अपना इलाज करवा सकते हो, उन hospitals की लिस्ट कैसे आप निकालोगे, आपके शहर में या फिर आपके राज्य में कौन-कौन सी hospitals हैं जहां पे ayushman card वैलिड है, इन सभी का सूची आप लोग कैसे निकाल सकते हो और कौन-कौन से हॉस्पिटल में कौन-कौन सा इलाज आप ayushman card से करा सकते हो, उस हॉस्पिटल की क्या स्पेशलिटी है, इसके बारे में भी आपको इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल्स पता चल जाएगी। तो इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए आज की इस कमाल के वीडियो को शुरू करते हैं।
pmjay में जो भी hospitals इनरोल्ड हैं उन सभी का लिस्ट देखने के लिए आप लोगों को इसकी ऑफिशियल वेबसाइट में आना होगा, pmjay.gov.in। इसका डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को ऑप्शन मिल जाएगा फाइंड हॉस्पिटल का। आप लोग सिंपली इस पर क्लिक कर दोगे तो आप लोग पूरा ही लिस्ट देख सकते हो। मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे आप लोग पूरा लिस्ट डाउनलोड कर सकते हो, जिसमें आप लोगों का पब्लिक सेक्टर के जितने भी हॉस्पिटल हैं या फिर प्राइवेट सेक्टर के जो भी हॉस्पिटल है या फिर किसी भी कैटेगरी के हॉस्पिटल हैं, उन सभी का लिस्ट में नाम आ जाएगा। आप लोगों को यहाँ पर सिंपली अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, जिस भी स्टेट में आप लोग हॉस्पिटल को सर्च करना चाहते हो। यहाँ पे मैं चलिए अपने ही स्टेट को सेलेक्ट करूंगा। फिर हमें यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन करना पड़ेगा कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में हम लोग हॉस्पिटल को फाइंड करना चाहते हैं, जिसके लिए हम लोग यहाँ सेलेक्ट पर क्लिक करेंगे और अपने डिस्ट्रिक्ट को यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेने के बाद आप लोगों को और भी बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे, लेकिन आप लोगों को किसी भी ऑप्शन में क्लिक नहीं करना है। आप लोगों को पूरा लिस्ट तभी मिलेगा जब आप इन ऑप्शंस को सेलेक्ट नहीं करेंगे। आप लोगों को सिंपली यहाँ पे इस कैप्चा को फिल कर देना है और सिंपली सर्च पर क्लिक करना है। तो जैसे आप लोग सर्च पर क्लिक करोगे आप लोगों के सामने नीचे पूरा ही डेटा आ जाएगा। आप लोग सिंपली नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि पूरा ही लिस्ट आ चुका है और सभी हॉस्पिटल का नाम यहाँ पर आ चुका है। आप लोग चाहे तो इस पेज को प्रिंट भी कर सकते हो, जिसमें आप लोगों के सभी hospitals का नाम आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो और भी पेजेस हैं जिनमें और भी hospitals के नाम हैं और यहाँ पे स्पेशलिटीज के बारे में भी बताया गया है कि इस हॉस्पिटल में कौन-कौन से काम होते हैं, कौन-कौन से स्पेशलिटीज के डॉक्टर यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आप लोग देख सकते हो एग्जाम्पल के लिए सदर हॉस्पिटल, और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो स्पेशलिटीज के सेक्शन में S5, S4, S1 और S2, ये स्पेशलिटीज का कोड है जिसे हम लोग समझेंगे। तो दोस्तों इसे समझने के लिए आप लोगों को सिंपली नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा इसका सारा ही डिटेल्स, यानी कि स्पेशलिटीज का जो भी डिस्क्रिप्शन है वो यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा। जैसे कि उस हॉस्पिटल में S1, S2, S3 और S5 स्पेशलिटीज थे, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो S1 का मतलब होता है जनरल सर्जरी। जनरल सर्जरी का सारा ही बेनिफिट्स आप लोगों को उस हॉस्पिटल में मिलेगा। और भी बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए थे, जैसे कि S2 था, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो S2 का मतलब क्या होता है।
तो इसी प्रकार से आप लोग सारे ही हॉस्पिटल के सारे ही डिस्क्रिप्शन देख सकते हो, उसके स्पेशलिटीज देख सकते हो, आपके डिस्ट्रिक्ट में कौन-कौन से hospitals यहाँ पे अवेलेबल हैं जो कि pmjay योजना के अंतर्गत आते हैं, उन सभी का लिस्ट आप लोगों को इसके अनुसार मिल जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि यह वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मैं मिलता हूं आपसे ऐसे ही नए अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय दोस्तों।